दोस्तों, भारत के दो रन के स्कोर पर गिर चुके थे तीन विकेट। श्रेयस अय्यर, रोहित शर्मा अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे, लेकिन इसके बाद विराट कोहली और केएल राहुल ने पूरी तरह धमाल मचाकर ऑस्ट्रेलिया की लगा दी बैंड और दोस्तों जीत लिया भारत ने ये मुकाबला। जी हाँ दोस्तों, वर्ल्ड कप का बड़ा मैच भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीम के बीच नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया। जी हाँ दोस्तों, भारत ऑस्ट्रेलिया की टीम के बीच वर्ल्ड कप मैच में भारत की टीम की तरफ से कप्तान रोहित शर्मा के साथ शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, के एल राहुल, सूर्य कुमार यादव, रविंद्र जडेजा, मोहम्मद शमी, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज। और दोस्तों भारत की टीम फाइनल में इस तरह दिखाई देगी। तो आइए दोस्तों आपको बताते हैं ये मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी, इस मैच में कौन सी टीम का पलड़ा भारी है और Ahmedabad की पिच क्या कहती है। और दोस्तों आपको बताएंगे पूरा रिकॉर्ड क्या कहने वाला है, कौन सी टीम फाइनल जीतने वाली है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। जहां दोस्तों पहले बात कर ले नरेंद्र मोदी स्टेडियम की पिच की, तो दोस्तों Ahmedabad की पिच बल्लेबाजों और गेंदबाजों के लिए संतुलित मानी जाती है। ऐसे में दोस्तों फैंस को इस मैच में एक धमाकेदार स्कोर खड़ा होता हुआ दिखाई दे सकता है। और दोस्तों इस स्टेडियम की पिच बड़े स्कोरों के लिए जानी जाती है, यहाँ पर कई सारे रन भी बनते हैं और दोस्तों यहाँ पर अच्छी खासी गेंदबाजों को मदद भी पहुंचती है और इस वजह से इस मैदान पर दोनों ही तरह के गेंदबाजों और बल्लेबाजों को काफी मदद पहुंचती है और इस वजह से इस मुकाबले को देखने में और भी मजा आने वाला है, क्योंकि दोस्तों बल्लेबाज इस मैदान पर रन बनाएंगे और गेंदबाज भी इस मुकाबले में विकेट चटकाएंगे। ऐसे में दोस्तों ये पिच हमेशा से बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को ही मदद पहुंचाती है। अब दोस्तों इस मैदान पर भारत के आंकड़ों की बात कर ले तो इस मैदान पर भारत ने Ahmedabad में 19 मैच खेले हैं और दोस्तों भारत ने 19 में से 11 बार जीत दर्ज करी है, तो भारत 8 मैच हारा है। लेकिन दोस्तों भारत ने पिछले तीन वनडे मैचों की बात कर ले तो भारत ने पिछले तीन वनडे मैचों में से सभी के सभी मैच जीते हैं और दोस्तों भारत की टीम इस वर्ल्ड कप में भी पाकिस्तान को इसी मैदान पर धूल चटाया था। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने भी इस मैदान पर अब तक छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से उन्हें चार में जीत हाथ लगी है, तो दो मैच वो हारी है। जहां दोस्तों भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीम के बीच भी इस मैदान पर अब तक तीन मुकाबले हुए हैं, जिसमें से ऑस्ट्रेलिया ने केवल एक मैच जीता है। तो दोस्तों भारत ने इस मैदान पर ऑस्ट्रेलिया को दो बार हरा रखा है। ऐसे में दोस्तों यहाँ पर इस मैदान पर पूरी तरह भारत का दबदबा देखने को मिलता है। और दोस्तों ऐसे में भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीम के बीच हेड टू हेड रिकॉर्ड भी देख ले तो भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीम वनडे इतिहास में अब तक 150 मैच खेले गए हैं, जिसमें से सत्तावन बार भारतीय टीम को जीत हाथ लगी है, तो तिरासी मैच ऑस्ट्रेलिया जीता है। और दोस्तों यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया का पूरी तरह पलड़ा भारी दिखता है। लेकिन दोस्तों भारत ने इस वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया को धूल चटाया था। और दोस्तों वर्ल्ड कप का भी हेड टू हेड रिकॉर्ड देख ले तो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया का पलड़ा भारी है, क्योंकि ये दोनों टीमें तेरह बार आमने सामने वर्ल्ड कप में हुई हैं और तेरह में से आठ बार ऑस्ट्रेलिया को जीत हाथ लगी है, तो पांच मैच भारत ने जीते हैं। और दोस्तों ऐसे में आप देख सकते हैं कि आंकड़ों में ऑस्ट्रेलिया की टीम भारी दिखती है, लेकिन दोस्तों भारत की टीम जिस कदर इस वर्ल्ड कप में फॉर्म में है उसे हराना ऑस्ट्रेलिया के लिए बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है। और दोस्तों ऐसे में जब इन दोनों टीमों के बीच इस वर्ल्ड कप में मैच खेला गया था तो वो दोस्तों इन दोनों टीमों का वर्ल्ड कप का ये पहला मुकाबला था और ऑस्ट्रेलिया की टीम को भारत ने एक सौ निन्यानवे रन के स्कोर पर ऑल आउट मार दिया था। जहां उस मैच में ऑस्ट्रेलिया की तरफ से वार्नर ने इकतालीस रन बनाए थे तो स्टीवन स्मिथ ने छियालीस रनों की पारी खेली थी। जहां उस मैच में जसप्रीत बुमराह को दो विकेट हाथ लगी थी तो जडेजा ने तीन विकेट चटकाए थे और कुलदीप ने भी दो विकेट लिए थे। और इसके जवाब में जब भारत की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी थी तो फिर भारत की शुरुआत बेहद ही खराब रही थी, क्योंकि दो रन के स्कोर पर रोहित शर्मा, ईशान किशन और श्रेयस अय्यर अपना बिना खाता खोले आउट हो गए थे। लेकिन इसके बाद केएल राहुल और विराट कोहली की कमाल की बल्लेबाजी के आगे ऑस्ट्रेलिया की टीम ने घुटने टेक दिए थे और भारत की टीम ने ये मुकाबला छह विकेटों से जीता था। जहां कोहली पिचासी रन बनाकर आउट हुए थे तो केएल राहुल ने संतानवे रनों की शानदार पारी खेली थी और वो नॉट आउट रहे थे और उन्हें इस मैच में प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया था। लेकिन दोस्तों ये दोनों टीमें इस वर्ल्ड कप में कमाल का प्रदर्शन करके यहाँ पहुंची हैं, जहां भारत की टीम ने तो इस वर्ल्ड कप में अब तक एक भी मुकाबला नहीं हारा है और दोस्तों भारत की टीम लगातार 10 मैच जीतकर फाइनल खेलने उतरी है। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम जहां शुरुआती दो मुकाबले हारी थी, लेकिन उसके बाद ऑस्ट्रेलिया की टीम अपने सभी मैच यानी कि दोस्तों आठ मैच लगातार वो भी जीतकर यहाँ पर आई है। और दोस्तों ऐसे में आपको क्या लगता है ये फाइनल मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी और इन दोनों टीमों के बीच final match आपसे बस कुछ ही देरी में शुरू होगा। और दोस्तों ये मुकाबला 19 नवंबर को यानी संडे के दिन खेला जाएगा। इस मैच की टाइमिंग दोपहर के दो बजे की रहेगी। और दोस्तों आपको क्या लगता है ये मुकाबला कौन सी टीम जीतने वाली है? आप अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं।